Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 18 जून 2023 है और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, मरुस्थलीय और सूखे का मुकाबला करने के लिए विश्व दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया है 17 जून को साथियों। कब मनाया गया है? तो 17 जून को मनाया गया है। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं? तो वैश्विक माता पिता दिवस 1 जून, विश्व दूध दिवस 1 जून, विश्व साइकिल दिवस 3 जून, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून, रूसी भाषा दिवस कब मनाया गया? तो 6 जून को मनाया गया है साथियों। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून, विश्व महासागर दिवस 8 जून, विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस 8 जून, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून, अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस 13 जून को मनाया गया है। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया? 14 जून को। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस 15 जून को मनाया गया है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रियल एस्टेट एक्सपो 2023 का उद्घाटन किया है साथियों? तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने रियल एस्टेट एक्सपो 2023 का उद्घाटन किया है साथियों। अब हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किया है साथियों। आपको ऑप्शन में दिख रहा होगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और राज्यपाल कौन है? तो कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक जो है वो यहाँ के राज्यपाल हैं साथियों। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान है और राज्यपाल कौन है? तो श्री मंगू भाई छगन भाई पटेल हैं साथियों। आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती है और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो जगन मोहन रेड्डी और यहाँ के राज्यपाल हैं एस अब्दुल नजीर साथियों। अब हिमाचल प्रदेश में यह किया गया है तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला और शिमला में है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। यहाँ के गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ल, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सेखो और यहाँ पे राज्यसभा सीट 3 है और लोकसभा सीट 4 है। ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है साथियों। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान, चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी पर है। चंद्रताल झील और सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश में है। सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना पब्बर नदी पर है। अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार किया है किस राज्य ने? तो हिमाचल प्रदेश ने साथियों यह तैयार किया है। अब अगला प्रश्न आपका है, Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर PM memorial museum and library society कर दिया गया है। यह कहाँ स्थित है साथियों? तो PM memorial museum and library स्थित है आपका दिल्ली में। कहाँ स्थित है? दिल्ली में। और दिल्ली है यमुना रिवर के किनारे साथियों। कोलकाता किस नदी के किनारे है? तो ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। चंडीगढ़ में है रॉक गार्डन, जिसका वास्तुकार कौन है? ली कार्बोजियर साथियों। कौन है? तो ली कार्बोजियर। और कानपुर है गंगा रिवर के किनारे। अब दिल्ली, तो साथियों ये जितने भी संस्थान आपको दिख रहे हैं ये सारे दिल्ली में हैं, इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई? 1939 में। राष्ट्रीय क्रेडिट कोर अर्थात एनसीसी की स्थापना कब हुई? 1948 में। भारत तिब्बत सीमा पुलिस अर्थात आईटीबीपी की स्थापना कब हुई? 1962 में। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की स्थापना कब हुई? 1965 में हुई साथियों। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड अर्थात एनएसजी की स्थापना कब हुई? 1948 में। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई? 1969 में हुई। साथियों हुमायूं का मकबरा कहाँ है? हाजी बेगम। साथियों हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में और इसका निर्माण करवाया था हाजी बेगम ने। सफदरगंज का मकबरा का निर्माण किसने करवाया? शुजाउद्दौला ने। ये सब दिल्ली में है। खिड़की मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो गयासुद्दीन तुगलक ने साथियों। हुमायूं का मकबरा, कुतुब मीनार को 1993 में और लाल किला को 2007 में यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल अर्थात वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। अब अगला प्रश्न आपका है, जी ट्वेंटी की चौथी शिक्षा कार्य समूह की बैठक का आयोजन कहाँ होगा साथियों? तो इसका आयोजन कहाँ होगा? जहां पर नीरज चोपड़ा स्टेडियम है वहीं पे होगा। तो कहाँ पर होगा? पुणे में होगा साथियों। कहाँ पर होगा? पुणे में। साथियों नई दिल्ली यमुना रिवर के किनारे है और नई दिल्ली में डीआरडीओ अर्थात defence research and development organisation का हेडक्वार्टर है। साथियों कोलकाता, कोलकाता साथियों कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता और केंद्रीय कांच मृत्तिका अनुसंधान संस्थान जो है वो कोलकाता में है। रांची, रांची में बिरसा मुंडा हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो रांची में है साथियों। अब देखो जी ट्वेंटी, तो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता 2023 में कौन कर रहा है? भारत कर रहा है। और भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कब संभाली? 1 दिसंबर 2022 को। और कब तक? तो 30 नवंबर 2023 तक साथियों। देखो 2022 में जी ट्वेंटी का अध्यक्ष कौन था? इंडोनेशिया था। 2024 में कौन बनेगा साथियों? ब्राजील बनेगा जी ट्वेंटी का अध्यक्ष। जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी 1999 में और जी ट्वेंटी को पहली पहचान दी गई थी 1997 में जी सेवन के रूप में साथियों। और जी ट्वेंटी में वर्तमान में 20 मेंबर हैं, 19 है कंट्रीज और एक है यूरोपीय यूनियन साथियों। अब देखो 20 देश कौन कौन से हैं। सबसे पहले जानते हैं कि जब जी सेवन इसका नाम था तो जी सेवन में कुल कौन कौन से देश थे। जी सेवन मतलब सात देश साथियों। जर्मनी, एक देश का नाम क्या हुआ? जर्मनी साथियों। उसके बाद United Kingdom, France, Canada, US, इटली और जापान। यूएस मतलब अमेरिका साथियों। फिर इसका नाम साथियों क्या पड़ा? तो जी एट पड़ा। क्या नाम पड़ा? जी एट पड़ा। और जब इसका नाम जी एट हो गया तो एक देश शामिल हुआ, उसका नाम क्या हुआ? रसिया साथियों। क्या नाम था इसका? रसिया। फिर इसका नाम क्या पड़ा? तो जी ट्वेंटी साथियों पड़ा। क्या पड़ा? जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी में उन्नीस देश हैं और एक यूरोपीय यूनियन है। तो वो देश कौन कौन से साथियों बन गए? एक ब्राजील आया साथियों, फिर से South Korea, Mexico, China, Indonesia, Saudi Arab, Australia, India और साउथ अफ्रीका साथियों। और कौन सा देश आया? तो साउथ अफ्रीका आया। अब साथियों अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में जारी राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? साथियों याद रखना 2022 वाला राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में जारी किया गया है, तो इसमें कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसमें साथियों मध्य प्रदेश जो है वो प्रथम स्थान पर है, हरियाणा है दूसरे स्थान पर, तीसरे स्थान पर कर्नाटक है साथियों। तो देखो साथियों मध्य प्रदेश से क्या क्या पॉइंट बनते हैं वो तो हम जानेंगे ही, साथ साथ हरियाणा के मुख्यमंत्री और राज्यपाल कौन है साथियों? तो हरियाणा के मुख्यमंत्री और राज्यपाल कौन है, इसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। अब देखो कर्नाटक आपको ऑप्शन में दिख रहा होगा, कर्नाटक के राज्यपाल कौन है साथियों? तो कर्नाटक के राज्यपाल है थावर चंद्र गहलोत और यहाँ के नए मुख्यमंत्री बने हैं सिद्धारमैया। बिहार के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। कौन है बिहार के मुख्यमंत्री? तो बिहार के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार और बिहार के राज्यपाल कौन है? तो राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर। अब साथियों देखो 2017 में राष्ट्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। किसकी शुरुआत, इस, इसकी शुरुआत साथियों किसके द्वारा की गई थी? दो, दो, तो 2017 में राष्ट्रीय जल शक्ति मंत्री कौन है वर्तमान में? तो गजेंद्र सिंह शेखावत है साथियों। तो 2017 में इसकी शुरुआत की गई थी और अभी उपराष्ट्रपति जी के द्वारा यह पुरस्कार मध्य प्रदेश को दिया गया है। अब मध्य प्रदेश को दिया गया है तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है और भोपाल में है भोजताल साथियों। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश में राज्यसभा 11 है और लोकसभा 29 है। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान और कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। 2023 के सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ है। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में है। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भोपाल में है। मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश ने किया है। मध्य प्रदेश का स्कूल अब सप्ताह में एक बार बैगलेस होगा। खेलो इंडिया गेम्स 2023 के पांचवें संस्करण का आयोजन मध्य प्रदेश में हुआ है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया? तो मध्य प्रदेश को दिया गया साथियों।
अब अगला प्रश्न आपका है, वर्ल्ड फादर डे कब मनाया गया है साथियों? तो वर्ल्ड फादर डे मनाया गया है 18 जून को। कब मनाया गया साथियों? तो 18 जून को मनाया गया है वर्ल्ड फादर डे। अब साथियों अगला प्रश्न आपका है, इस अगले प्रश्न को जानने से पहले हम कुछ चीजों को जानेंगे। जैसे साथियों तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 में होगा, ये कहाँ होगा साथियों? तो पेरिस में होगा। अगर आपसे पूछे चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ होगा, तो ये लॉस एंजलिस अमेरिका में होगा 2028 में। और पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन कालीन ओलंपिक कहाँ होगा? तो ये होगा साथियों ब्रिस्बेन में, जो ऑस्ट्रेलिया में। फिर से मैं इस तीन प्रश्न को रिपीट करता हूँ। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 में पेरिस फ्रांस में होगा साथियों। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन कहाँ होगा साथियों ओलंपिक? तो ये लॉस एंजलिस में होगा 2028 में, जो अमेरिका का शहर है ये। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 में होगा और ये कहाँ होगा? तो ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस देश ने फिर से यूनेस्को में शामिल होने की घोषणा की है? तो अमेरिका ने साथियों फिर से यूनेस्को में शामिल होने की घोषणा की है। अमेरिका जुलाई 2023 में यूनेस्को में फिर से शामिल हो जाएगा। साथियों अब आपको ऑप्शन में दिख रहा होगा जापान। जापान के प्रधानमंत्री कौन है? फूमियो किशिदा। जर्मनी के साथियों चांसलर कौन है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और रूस के राष्ट्रपति कौन है? Vladimir Putin. अमेरिका के राष्ट्रपति साथियों कौन है? तो अमेरिका के राष्ट्रपति है जो बाइडन। और अमेरिका के उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिसन। और अमेरिका की राजधानी क्या है? तो वॉशिंगटन है साथियों। अब यूनेस्को में यह शामिल होगा तो उसका फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. इसका हेडक्वार्टर है फ्रांस के पेरिस में। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? आंद्रे अजेलो। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 16 नवंबर 1945 को। साथियों पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल जो होगा इसका आयोजन कहाँ होगा? ये होगा 2032 में। कहाँ होगा? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको, क्योंकि मैंने अभी तुरंत रिवीजन साथियों करवाया था आपको। अब अगला प्रश्न आपका है, मास्टर रेजिडेंशियल रियल एस्टेट पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? तो इसके लेखक हैं अश्विंदर आर सिंह। कौन है? अश्विंदर आर सिंह साथियों। अब और भी महत्वपूर्ण पुस्तक है जैसे कि टॉम ऑफ सैंड अर्थात रेत की समाधि गीतांजलि श्री के द्वारा लिखा गया है। रिंग साइड पुस्तक के लेखक कौन है? विजय दंडरा है। द आर्ट ऑफ प्लंडर के लेखक हैं आलख्य तलपात्रा साथियों। Guts a Amite blood bath the Anshuman Gaekwad narrative पुस्तक के लेखक कौन है? आदित्य भूषण है साथियों। ए नेशन टू प्रोटेक्ट पुस्तक के लेखक है प्रियम गांधी मोदी। उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक है मिथिलेश तिवारी।
Will power पुस्तक के लेखक है Suzanne Marin. The world of family history के लेखक कौन है? तो साइमन सहवाग है साथियों। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक है Navjeet Singh. The Chipko movement the people's history के लेखक हैं Shekhar Pathak. City of joy and freedom at midnight के लेखक कौन है? तो डायनामिक लेपियर हैं। Bipin the man behind the uniform के लेखक हैं विश्वात रावत। वार एंड वुमेन पुस्तक के लेखक कौन है? तो डॉक्टर एम ए हसन है। कौन है? Doctor M A Hasan. Vasu Chatterjee and middle of the road cinema के लेखक हैं अरुंधति भट्टाचार्य। फुलंगे नामक पुस्तक के लेखक हैं Lekhnath Chhetri. Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills के लेखक कौन है? तो कस्तूरी रे हैं साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य में के पाँच खूबसूरत इमारतों ने ग्रीन एप्पल पुरस्कार जीता है? साथियों, ऐसा पहली बार है जब भारत के कोई खूबसूरत इमारतों ने ग्रीन एप्पल पुरस्कार जीता है। तो पाँच खूबसूरत इमारत किस राज्य में है जिसने ग्रीन एप्पल पुरस्कार जीता है? तो साथियों, तेलंगाना में है। कहाँ पर है? तेलंगाना में है साथियों। अब साथियों देखो, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजधानी साथियों क्या है? तो महाराष्ट्र की राजधानी है आपकी मुंबई और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और राज्यपाल है रमेश बैस। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र भाई पटेल और राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। छत्तीसगढ़ साथियों मध्य भारत का राज्य है, तो छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? रायपुर और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल और यहाँ के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंद्रन। अब साथियों तेलंगाना का वो पाँच खूबसूरत इमारत कौन कौन सा है? तो एक इमारत का नाम है मोज्जम जाही मार्केट, दूसरे का नाम है दुर्गम चेरुव केवल ब्रिज, तीसरे इमारत का नाम है तेलंगाना सचिवालय भवन, चौथे इमारत का नाम है तेलंगाना पुलिस का नियंत्रण केंद्र और पांचवा एक मंदिर है यदाद्री मंदिर। ये कहाँ पर है यदाद्री मंदिर? तेलंगाना में है, जिसे साथ यह पुरस्कार दिया गया है। अब साथियों तेलंगाना, तो तेलंगाना की राजधानी क्या है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। तेलंगाना के बारे में आप जो भी जानते हो ये सारी जानकारी देनी है आपको कमेंट बॉक्स में साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किसने दूध संकल्प साथी ऐप लॉन्च किया है? तो दूध संकल्प साथी ऐप लॉन्च किया गया है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे के द्वारा। अब ये डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे के पास कौन सा मंत्रालय है? तो इनके पास भारी उद्योग मंत्री साथियों कौन है? तो डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे हैं, केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री। अब साथियों और भी मंत्रालय हैं, जैसे कि संस्कृत मंत्री और पर्यटन मंत्री कौन है? जी किशन रेड्डी हैं। ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री कौन है? गिरिराज सिंह है। सूचना एवं प्रसारण तथा युवा कार्य एवं खेल मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर है। पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन तथा श्रम एवं रोज़गार मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव है। नवीन एवं नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? तो राजकुमार सिंह है साथियों। जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। रेल मंत्री, संचार मंत्री तथा इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है?
अश्वनी वैष्णव है। इस्पात मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया है। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री कौन है? तो नितिन जयराम गडकरी है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर है। साथियों, भारत के प्रथम कृषि मंत्री कौन थे? ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है। विदेश मंत्री कौन है? सुब्रमण्यम जयशंकर है। पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन मंत्री कौन है? पुरुषोत्तम रूपाला है। महिला एवं बाल विकास तथा अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? तो स्मृति ईरानी है साथियों। ये थे महत्वपूर्ण मंत्रालय साथियों। और भी कुछ है साथियों, जैसे कि कानून एवं न्याय मंत्री कौन है? अर्जुन राम मेघवाल। पृथ्वी विज्ञान मंत्री कौन है? किरण रिजिजू। रक्षा मंत्री कौन है? तो राजनाथ सिंह है। साथियों, भारत के प्रथम रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? ये बताना है कमेंट बॉक्स में साथियों। साथियों, मैं वीडियो के एंड में प्रत्येक दिन पांच प्रश्न करता हूं। जो भी बच्चे उस पांच प्रश्न के जवाब देने वाले प्रथम और सही जवाब देने वाले प्रथम विजेता होते हैं, उन्हें ट्वेंटी रुपीज की राशि गूगल पे, फोन पे या पेटीएम पर की जाती है। और साथियों, कल के जो हमारे टेस्ट हुए थे पांच प्रश्न के, उसके विजेता है श्वेता कुमारी। साथियों, कौन है? तो श्वेता कुमारी है। अब साथियों, जो पांच प्रश्न कौन कौन से थे? तो प्रश्न था हमारा, बुथुकम्मा फूल उत्सव कहाँ मनाया गया है? तेलंगाना में। वाचस्पति पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो संस्कृत साहित्य के क्षेत्र में। जी ट्वेंटी साइंस सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो भोपाल में। इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया गया है? तो 8 अक्टूबर को मनाया गया है। पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में स्थित है। यही पांच प्रश्न थे आपके। साथियों, आज के आपके पांच प्रश्न हैं जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और जो भी साथियों कमेंट करने वाले प्रथम विजेता होंगे उन्हें ट्वेंटी रुपीज की राशि फोन पे, गूगल पे या पेटीएम पर की जाएगी। साथियों, उस पा, ये पांचों प्रश्न सही होने चाहिए। पहला प्रश्न आपका है, मेला माघी ये कहाँ मनाया गया है? विश्व साहित्य महोत्सव ये कहाँ मनाया गया है? अवतार महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? परशुराम कुंड महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? और स्वर धरोहर महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो इस पांचों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में साथियों आपको। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।